देखिए, ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग प्रोजेक्ट आते हैं, अलग-अलग टास्क आते हैं। तो उसमें क्या होता है कि बहुत बार ऐसा प्रोजेक्ट आता है या टास्क आता है जिसमें एम्प्लॉय जो होते हैं वो उस चीज़ को नहीं करना चाहते हैं। तो उस केस में आप देखते होंगे कि कोई ना कोई एक ऐसा मैनेजर या एग्जीक्यूटिव आता होगा और लोगों को समझाता है, उनको डायरेक्ट करता है, गाइड करता है और लोगों को इन्फ्लुएंस करता है कि वो प्रोजेक्ट, वो टास्क को कंप्लीट करें। तो वो पर्सन क्या हो गया, लीडर हो गया। और उसने क्या चीज़ की, उसने जो इन्फ्लुएंस किया, जो गाइड किया और लोग जो है उस काम को करने के लिए तैयार हो गए, वही चीज़ क्या कहलाती है, पूरा process Leadership कहलाता है। आप लीडर मतलब क्या होता है, लीडर मतलब नेता होता है। जैसा कि आप अलग-अलग पार्टीज़ में देखते हैं कि अलग-अलग जो, अ, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो उनमें लीडर्स होते हैं, वो लीडर्स जो है अपने फॉलोअर्स को जो है गाइड करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं, जिससे कि लोग उनको वोट दें और उनको फॉलो करें। तो वही चीज़ क्या है, Leadership कहलाती है। तो process by which a manager can direct, guide and influence the behaviour and work of other. यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो लीडर होता है वो दूसरे पब्लिक के बिहेवियर को और उसके जो है, अ, वर्क को इन्फ्लुएंस करता है, यानी कि वो इस तरीके से उनको मोटिवेट करता है, गाइड करता है कि वो जो नहीं करना चाह रहे थे वो भी काम करते हैं। Toward the accomplishment of specific goal in a given situation. तो किसी सिचुएशन में जो स्पेसिफिक गोल दिया गया होता है उसको पूरा करने के लिए जब जो है कोई लीडर, अ, गाइड करता है, डायरेक्ट करता है, इन्फ्लुएंस करता है लोगों को, जिससे कि वो गोल अचीव हो सके, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Leadership कहलाती है। और ये जो काम करता है यानी कि Leadership जो परफॉर्म करता है उसको हम क्या कहते हैं, लीडर कहते हैं। तो क्या हो गया, is the ability of a manager to induce the subordinates to work with confidence and zeal. तो ये क्या हो गया, मैनेजर की क्या हो गई, एबिलिटी हो गई। भाई मैनेजर है वो लीडर का काम कर रहा है, लोगों को अगर आप इन्फ्लुएंस कर रहे हो, अपने सबॉर्डिनेट्स को इन्फ्लुएंस करके कोई काम करवा ले रहे हो, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं, Leadership कहते हैं। क्लियर। तो इसको जो है डेफिनेशन दिया गया है हेरोल्ड कून्स एंड हेंज विरिच ने दिया है। क्या कहा उन्होंने कि Leadership is the art और process of influencing people so that they will strive willingly and enthusiastically toward the achievement of group goal. तो, अ, ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन में ग्रुप गोल होता है, भाई किसी एक ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए सारे लोग मिलकर काम कर रहे होते हैं, तो वो सभी लोग इंथुसियास्टिकली और विलिंगली जो है उस गोल को अचीव करने के लिए काम करें, उसके लिए जो गाइडेंस दी जाती है, जो इन्फ्लुएंस किया जाता है लोगों को, उसके process को ही क्या कहते हैं, Leadership कहते हैं। क्लियर। तो जैसा कि आप देखते होंगे चुनाव के टाइम पे क्या है, सभी लोग आते हैं, सभी लोग, अ, रैलियां करते हैं, रैलियों में लोगों को समझाते हैं, बुझाते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं कि उनकी बात माने और उनकी सरकार को वो, उनकी पार्टी को वोट दे, जिससे कि उनकी सरकार बने। तो वही चीज़ क्या कहलाती है, Leadership कहलाती है। तो फीचर्स ऑफ Leadership की बात करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि क्या हो गया, कंटिन्यूअस process हो गया। भाई वन टाइम तो है नहीं, बार बार आपको Leadership परफॉर्म करनी पड़ेगी, क्योंकि आप एक बार मार्केट में गए, आपने जो है वहाँ पे लोगों को इन्फ्लुएंस किया, दोबारा जो है आप जाओगे नहीं, दोबारा उनसे बात नहीं करोगे, तो फिर आप जो है Leadership आपकी अच्छी नहीं रहेगी, कुछ दिन बाद आपको भूल जाएंगे, आपसे इन्फ्लुएंस नहीं होंगे। तो कंटिन्यूअस process है, आपको बार बार उनसे बातचीत करनी पड़ती है, बार बार उनको इन्फ्लुएंस करना पड़ेगा, गाइड करना पड़ेगा, डायरेक्ट करना पड़ेगा। इंटरपर्सनल process होता है, यानी कि यहाँ पे खुद को नहीं करना है, यहाँ पे दूसरे पर्सन को इन्फ्लुएंस करना है। इंटरपर्सनल मतलब बिटवीन the two और मोर पर्सन। तो यहाँ पे क्या है कि दूसरे पर्सन को इन्फ्लुएंस करना पड़ता है Leadership में। Clear. Is a group process, यहाँ पे एक ही बंदे को नहीं, आप कई लोगों को एक साथ इन्फ्लुएंस करते हो, डायरेक्ट करते हो, गाइड करते हो, जिससे कि वो गोल को अचीव कर सके।
नेक्स्ट है कि relationship between leader and follower trying to achieve common goal. तो Leadership में क्या होता है, यहाँ पे रिलेशनशिप होता है किसमें, लीडर और फॉलोअर के बीच में, और दोनों लोग जो है लीडर जो है इन्फ्लुएंस करता है फॉलोअर को, जिससे कि वो कॉमन गोल को अचीव कर सके। तो यहाँ पे यह कहता है रिलेशनशिप होता है लीडर एंड फॉलोअर के बीच में। Leader influence the behaviour of individual. यहाँ पे क्या होता है कि जो लीडर होता है वो इंडिविजुअल्स के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करता है, यानी कि जो फॉलोअर्स होते हैं उनके उसके बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करता है और जो कॉमन गोल होता है उसको अचीव करवाने के लिए उनको गाइड करता है, मोटिवेट करता है। Follower work willingly to achieve goal. और Leadership में क्या होता है कि जो Leadership में जो फॉलोअर्स होते हैं वो विलिंगली जो है मोटिवेट होते हैं, इन्फ्लुएंस होते हैं लीडर से और गोल को अचीव करते हैं। तो ये कुछ फीचर्स हो गए किसके, Leadership के। तो Leadership में ये सारी चीज़ें होती हैं कि कंटिन्यूअस process है, वन टाइम process नहीं होता, इंटरपर्सनल होता है, यानी कि दो या दो से अधिक लोगों को बीच में Leadership होती है, ग्रुप process होता है, रिलेशनशिप होता है लीडर और फॉलोअर के बीच में, लीडर इन्फ्लुएंस करता है, फॉलोअर इन्फ्लुएंस होते हैं और विलिंगली जो है गोल को अचीव करने के लिए काम करते हैं। बात कर लें ट्रेट या qualities of a good leader, यानी कि एक अच्छे लीडर की क्या क्वालिटी होनी चाहिए, क्या ट्रेट यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स। ट्रेट मतलब क्या हो गया, कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए गुड लीडर की। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है गुड लीडर में physical feature, height, weight, health, appearance, कैसा आप दिखते हो, कैसी हाइट है, कितनी लंबाई है, चौड़ाई है, ज़्यादा मोटे तो नहीं हो, ज़्यादा पतले तो नहीं है, हेल्दी हो कि नहीं हो। तो ये फिजिकल जो फीचर है ये मैटर करता है, क्योंकि जो पहला अट्रैक्शन बनता है कि आपको फॉलो करेंगे आपको फॉलो नहीं करेंगे, ये आपको देखने से ही बनता है कि हाँ ये गुड लुकिंग है, थोड़ा सा समझदार लग रहा है, वेल क्वालिफाइड लग रहा है, हाइट अच्छी है, अपीयरेंस अच्छा है, तो मतलब कि लोग उसको अट्रैक्ट जल्दी होते हैं। तो फिर अट्रैक्ट जल्दी होंगे तो इन्फ्लुएंस भी जल्दी होंगे। नॉलेज एंड कॉम्पिटेंस, यानी कि आपके पास नॉलेज कितनी है, आपके पास कॉम्पिटेंस कितना है, कैपेबिलिटी कितनी है, ये भी जो है एक इफेक्टिव लीडर के लिए जो है ज़रूरी होता है। क्योंकि अगर आपके पास नॉलेज नहीं है, आता पता ही नहीं है कुछ भी, आपके पास वो एबिलिटी ही नहीं है, तो फिर आप जो है लीडिंग नहीं कर पाओगे, लीड नहीं कर पाओगे, एक अच्छे लीडर नहीं बन पाओगे, जैसा कि आप अभी चुनाव के टाइम पे देखा होगा आपने। इंटीग्रिटी एंड ऑनेस्टी, यहाँ पे क्या होता है कि जो लीडर होता है उस पर इंटीग्रिटी होती है, यानी कि वो एथिक्स को फॉलो करता है, वैल्यूज़ को फॉलो करता है, ऑनेस्ट होता है, क्लियर। तो ये भी जो है एक अच्छे लीडर की क्वालिटी होती है, ट्रेट होता है, उसको अपने एथिक्स को, अपने वैल्यूज़ को फॉलो करना चाहिए। इनिशिएटर, यानी कि कोई भी काम है तो आप उसमें जो है इनिशिएट करिए, आगे आके बातचीत करिए, ये नहीं कि आप जो है पीछे जा रहे हैं, जब कोई दूसरा कर लेगा उसके बाद आप आएंगे, नहीं। तो एक अच्छा लीडर क्या करता है, इनिशिएट करता है, पहले आके उस चीज़ को करता है जाकि दूसरे लोग उसको करें, क्योंकि जब फॉलो करेंगे लीडर को, जो फॉलो करेंगे तो लीडर जो करेगा वो फॉलोअर भी उसको देख के वही चीज़ करने लगते हैं। तो इनिशिएटर होता है। कम्युनिकेशन स्किल्स जो है इनकी अच्छी होती है, बातचीत करने में अच्छे होते हैं, इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडर होते हैं अच्छे, ठीक है। तो कम्युनिकेशन स्किल किस तरीके से कहाँ पे कैसे बात करनी है, क्या बोलना है, क्या इन्फॉर्मेशन देनी है, सारी चीज़ें कब देनी है, ये सारी चीज़ें इनको आती हैं। Motivation स्किल, लोगों को मोटिवेट करना इनको आता है, ठीक है, कि आप भी कर सकते हैं, यू कैन डू इट, और वो मोटिवेट करते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप पहले खुद पे कॉन्फिडेंट हो। लीडर अगर अपने आप पे कॉन्फिडेंट नहीं है ना, तो फिर दूसरे को क्या इन्फ्लुएंस कर पाएगा, नहीं कर पाएगा। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो जरूरी होता है एक अच्छे लीडर में। डिसिसिवनेस, यानी कि क्विकली डिसीजन मेकिंग, यहाँ पे क्विक डिसीजन मेकिंग जो है वो आना चाहिए। अगर आप क्विकली जो है डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाओगे तो फिर आप जो है इफेक्टिव लीडर, सक्सेसफुल लीडर नहीं बन पाओगे, क्योंकि डिसीजन मेकिंग जो है Leadership में बहुत ज़रूरी है। कोई प्रॉब्लम लेके आया एम्प्लॉय या फिर कोई आपका फॉलोअर, आपने उसको सॉल्व नहीं किया तो फिर वो आपको आगे चल के नहीं आपको फॉलो करेगा। क्यों? क्योंकि उसको लगेगा कि ये तो कुछ बता ही नहीं पाते हैं। तो डिसिसिवनेस ज़रूरी होता है। सोशल स्किल यानी कि आप जो है लोगों से कैसे रिलेशनशिप है, आप लोगों से कैसे मिलते जुलते हो, आपका बात व्यवहार कैसा है नॉर्मल पब्लिक से, वो चीज़। And high energy, high energy यानी कि आपके पास एनर्जेटिक होना चाहिए, ये नहीं कि आप दिन भर में एक ही काम करो, एक ही जगह बैठे हो, नहीं। आप देखते होंगे कि अच्छे अच्छे जो लीडर्स होते हैं वो क्या है, दिन भर में कई सारी रैलियाँ कर डालते हैं, कई सारे प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते हैं। तो हाई एनर्जी भी ज़रूरी है। क्लियर। सोशल स्किल का मतलब क्या हो गया कि आपका, आपके फॉलोअर आपके सबॉर्डिनेट से किस तरीके के रिलेशनशिप हैं, मतलब कि फ्रेंडली रिलेशनशिप है या नहीं है, तो ये मैटर करता है। तो ये कुछ ट्रेट हो गए, क्वालिटीज़ हो गए किसके, एक अच्छे लीडर्स के। लोगों को इन्फ्लुएंस करने के अलग अलग लीडर्स के अलग अलग तरीके हो सकते हैं। कुछ ऐसे लीडर्स होंगे जो अपने रूल और पावर का इस्तेमाल करके लोगों से काम करवाते होंगे। वहीं पे कुछ ऐसे ही लीडर्स आपको मिलेंगे जो मिलकर यानी कि एम्प्लॉय के साथ मिलकर काम करते हैं। वहीं पे कुछ ऐसे लोग होते हैं जो एम्प्लॉय पर ही पूरा छोड़ देते हैं कि आप बताइए कि कैसे करना है, क्या करना है, कब करना है। और वहीं पे कुछ ऐसे लीडर्स मिलेंगे आपको जो आपको लालच देके यानी कि रिवॉर्ड या पनिशमेंट देकर जो है आपसे काम करवाते हैं। तो यही अलग अलग स्टाइल्स होते हैं Leadership स्टाइल। तो टोटल जो है फाइव कैटेगरी में जो है Leadership स्टाइल को डिवाइड किया जा सकता है। Autocratic leadership style, democratic leadership style, laissez faire यानी कि free rein leadership style, transactional leadership style and transformational leadership style. तो एक एक करके देखते हैं। तो ये Leadership स्टाइल समझ रहे हैं कि किस तरीके से आप जो है लीड करेंगे अपने एम्प्लॉय को, सबॉर्डिनेट्स को, ऑर्गेनाइजेशन की गोल को अचीव करने के लिए। क्लियर। तो स्टाइल्स कहलाता है। तो कुछ ऑटोक्रेटिक है, कुछ डेमोक्रेटिक हो सकते हैं, कोई लेसेस फेयर हो सकता है, कोई ट्रांजैक्शनल या फिर कोई ट्रांसफॉर्मेशनल हो सकता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ऑटोक्रेटिक। देखिए ऑटोक्रेटिक का मतलब होता है एक तंत्र। क्लियर। ऑटोक्रेटिक मतलब एक तंत्र Leadership स्टाइल। यहाँ पे क्या होता है कि अथॉरिटेरियन Leadership होता है। क्या कहते हैं इसको? अथॉरिटेरियन Leadership, यानी कि मैं अथॉरिटी हूँ, जो मैं बोलूँगा वो आपको करना होगा। अगर आपको इस जॉब, यहाँ पे जॉब करनी है तो आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं आपका बॉस हूँ, मैं आपसे बोल रहा हूँ। तो the boss has absolute control over decision in the work place. तो यहाँ पे जो भी डिसीजन मेकिंग होंगे होगी उस ऑर्गेनाइजेशन में, वो कौन लेगा? बॉस लेगा। एम्प्लॉय से पूछने की जरूरत नहीं है, ना ही किसी और से कंसल्ट करने की जरूरत है। मैं बॉस हूँ, मैं उस पोजीशन में बैठा हूँ, मैं जो बोल रहा हूँ आपको वही मानना है। तो team members are not ask for input, यानी कि कुछ भी सजेशन या फिर कोई भी गाइडेंस या एम्प्लॉय का सजेशन नहीं लिया जाता है, फिर टीम मेंबर्स का नहीं लिया जाता। They are expected to comply with all decisions and orders made by their leader. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी टीम मेंबर्स होते हैं या फिर जो सबॉर्डिनेट्स होते हैं, एम्प्लॉय होते हैं, उनको अपने लीडर का सभी डिसीजन को, सभी ऑर्डर्स को मानना पड़ता है। तो इस टाइप के Leadership को हम क्या कहते हैं? ऑटोक्रेटिक Leadership स्टाइल कहते हैं। जैसे कि बॉस ने क्या बोला कि आपको टास्क ए करना है और इस डेट को करना है, तो आप जो सभी एम्प्लॉय हैं उनको वो टास्क ए परफॉर्म करना पड़ेगा। क्लियर।
जो दूसरा Leadership स्टाइल है that is democratic leadership style. तो डेमोक्रेटिक मीन्स क्या है, यहाँ पे आज़ादी मिल जाती है, इसको हम कहते हैं पार्टिसिपेटिव Leadership स्टाइल भी कहते हैं। पार्टिसिपेटिव यहाँ पे क्या होता है कि पार्टिसिपेशन यानी कि टीम मेंबर से भी कंसल्ट किया जाता है। ऑटोक्रेटिक में क्या था कि टीम मेंबर वेम्बर से कुछ नहीं, सीधा जो बॉस ने जो डिसीजन लिया वही ऑर्डर दे दिया, उसको फॉलो करना है। पार्टिसिपेटिव या डेमोक्रेटिक में क्या होता है कि यहाँ पे जो टीम मेंबर्स होते हैं, जो एम्प्लॉय होते हैं, उनको भी डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व किया जाता है। जैसे कि ऑटोक्रेटिक में क्या हुआ कि बॉस ने बोला कि जो टास्क ए है उसको परफॉर्म करना है। अब डेमोक्रेटिक में क्या हो जाएगा कि डेमोक्रेटिक में जो लीडर है वो उनको ऑप्शंस दे देता है कि टास्क ए है, टास्क बी है, टास्क सी है, बताइए कौन सा किया जाए, तो उनसे सजेशंस लेता है। फाइनल डिसीजन मेकिंग किसका होगा, और जो लीडर है उसी का होगा फाइनल डिसीजन मेकिंग, लेकिन सजेशंस उनसे लिया जाता है, लोगों से लिया जाता है। इसको कहते हैं डेमोक्रेटिक या participative. The leaders choice to involve team members in the decision making process. यहाँ पे लीडर क्या करता है, डिसीजन मेकिंग process में जो टीम मेंबर्स होते हैं, सबॉर्डिनेट्स होते हैं, उनको भी इन्वॉल्व कर लेता है। In all decisions the leader has the final say, यानी कि जो भी डिसीजन होगा जो फाइनल लीडर कहेगा उसको ही एक्सेप्ट किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि लीडर एम्प्लॉय को भी सुनता है कि वो क्या चाहते हैं। But they make decision according to the input they receive from his team. तो जो भी इनपुट आता है टीम से उसको कंसीडर करते हुए डिसीजन मेकिंग करते हैं। और जब इस टाइप का होता है कि जहाँ पे डिसीजन मेकिंग में एम्प्लॉय को भी आप इन्वॉल्व करते हैं, तो उस केस में क्या होता है कि employee feel motivated to participate in the decision making. तो वो क्या है, एम्प्लॉय मोटिवेट होता है कि हाँ हम भी डिसीजन मेकिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। नेक्स्ट जो आता है that is laissez faire या फ्री रेन Leadership स्टाइल। यहाँ पे क्या होता है कि आप खुला छोड़ देते हैं, क्या करते हैं, फ्री रेन, लगाम नहीं लगाते हैं, ठीक है। रेन मतलब क्या होता है, लगाम। तो यहाँ पे क्या होता है कि everybody is an equal decision maker. यहाँ पे क्या होता है कि सिर्फ अगर आप लीडर हो तो ऐसा नहीं कि आप ही डिसाइड करोगे, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि लीडर हो, चाहे वो टीम मेंबर हो, चाहे एम्प्लॉय हो, सभी लोगों का इक्वल पार्टिसिपेशन होता है डिसीजन मेकिंग में। Every piece of input from the team is considered equally, यानी कि जो भी जो सजेशन देगा सभी को इक्वली कंसीडर्ड किया जाएगा, कोई भी बायसनेस नहीं होगा, कोई भी लीडर या फिर कोई वहाँ पे नहीं होता, सब इक्वल मिलकर काम करते हैं। तो a laissez faire leader leaves the decision making up to their team member, यानी कि टीम मेंबर पे डिसीजन मेकिंग छोड़ देता है। जैसे कि व्हाट शुड वी डू, वहाँ पे क्या हुआ ऑटोक्रेटिक में कि ए टास्क है और उसको कंप्लीट करना है। डेमोक्रेटिक में क्या हो गया, ए बी और सी तीन टास्क है, बताओ कौन सा किया जाए। और लेसेस फेयर में क्या हो गया कि एम्प्लॉय आप ही बताओ कि क्या किया जाए, ठीक है, क्या किया जाए, तो दैट इज लेसेस फेयर या फ्री रेन, ठीक है। Type of management style where supervisor give team members freedom to complete task, make decision और solve problem without interfering unless the employee request it. यानी कि लीडर जो है उसमें तब तक इंटरफेयर नहीं करेगा जब तक कि एम्प्लॉय कहेंगे नहीं कि लीडर को कि आप आके इंटरफेयर करिए, तब तक एम्प्लॉय अपने हिसाब से ही टास्क चूज करेगा, उस पर डिसीजन मेकिंग करेगा, प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। तो उस टाइप के Leadership स्टाइल को हम क्या कहते हैं, लीडर लेसेस फेयर या फ्री रेन Leadership स्टाइल कहते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि Leadership ऑब्जर्व करता है, कर रहे होंगे एम्प्लॉय, यहाँ पे वो ऑब्जर्व करेगा कि सब सही से हो रहा है। देन आते हैं एक टाइप के ट्रांजैक्शनल Leadership स्टाइल। तो यहाँ पे क्या होता है इस स्टाइल में कि इस स्टाइल में ये होता है कि आपको रिवॉर्ड या पनिशमेंट के बदले जो है आपसे परफॉर्मेंस लिया जाता है, यानी कि आपसे काम कराया जाएगा, उसके बदले आपको जो है रिवॉर्ड या पनिशमेंट आपको दिया जा सकता है। ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन मतलब कि आप काम करके दो, हम आपको उसके बदले रिवॉर्ड देंगे। तो use clear rewards and punishment to drive employee performance, यानी कि अगर आपसे बोला गया, बॉस ने बोला कि अगर जो एम्प्लॉय है एक महीने में दस लाख का सेल लेके आता है तो उसको जो है फॉरेन टूर मिलेगा, तो ये क्या हो गया, ट्रांजैक्शन Leadership स्टाइल, यानी कि अब एम्प्लॉय से सेल बढ़वाने के लिए आपने क्या किया, उसके बदले उसको रिवॉर्ड देने की बात कर दी। तो the executive relies on reward and punishment to achieve optimal job performance from his और हर सबॉर्डिनेट्स। तो जो लीडर होता है वो अपने एम्प्लॉय से, अपने सबॉर्डिनेट्स से काम करवाने के लिए ट्रांजेक्शन का यूज़ करता है, यानी कि रिवॉर्ड या पनिशमेंट का यूज़ करता है कि अगर वो अच्छा परफॉर्म करेंगे तो उनको जो उसके बदले रिवॉर्ड मिलेगा। और लास्ट आता है ट्रांसफॉर्मेशनल Leadership स्टाइल। तो ट्रांसफॉर्मेशनल क्या होता है कि यहाँ पे ट्रांसफॉर्म करना, यहाँ पे क्या करते हैं कि जो लीडर्स होते हैं ना वो इनकरेज करते हैं कि इसको अपने सबॉर्डिनेट्स को, टीम मेंबर्स को मोटिवेट करते हैं कि वो कुछ नया करें, कुछ क्रिएटिव करें, कुछ इनोवेटिव करें। तो इस टाइप के लोगों को क्या कहते हैं, ट्रांसफॉर्मेशनल Leadership स्टाइल कहते हैं। तो leadership that relies on the encouragement of a team to realise overall success, focused on motivation for employees to create, change, innovate and shape the future of the organisational structure. यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि मोटिवेट करते हैं, इनकरेज किया जाता है एम्प्लॉय को कि वो अपनी Creativity को लगाएं, अपना इनोवेशन कुछ करें, कुछ जो है चेंज लेके आएँ जिससे कि ऑर्गेनाइजेशनल का स्ट्रक्चर जो है वो चेंज हो या फिर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ग्रो करे। तो उसी को कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशनल Leadership. जैसे कि जेफ बेजोस का नाम आपने सुना होगा अमेजोन में, तो ई कॉमर्स आज देख रहे होंगे, उसका ई कॉमर्स कितना और डिलीवरी जो है वो कितना लार्ज लेवल स्केल पर जो है बढ़ चुका है। तो वो क्यों हुआ? क्योंकि उन्होंने जो क्या किया, उन्होंने अपनी Leadership स्टाइल में इन्वॉल्व किया एम्प्लॉयज़ को और स्टाफ को, और उनको पुश किया कि वो कुछ नया प्रोडक्ट, नया पॉसिबिलिटीज़ को फाइंड आउट करें। तो दैट इज़ ट्रांसफॉर्मेशनल Leadership. तो जेफ बेजोस, यहाँ पे क्या होता है, आप इनकरेज करते हो, मोटिवेट करते हो एम्प्लॉय को कि कुछ नया करें, कुछ क्रिएटिव करें, कुछ इनोवेटिव करें। दैट इज़ ट्रांसफॉर्मेशनल Leadership. तो ये पांच Leadership स्टाइल होते हैं Leadership में। पहला है दैट इज़ ऑटोक्रेटिक, दूसरा है ऑटोक्रेटिक में क्या होता है कि जो बॉस कहता है वही करना होता है। दूसरा है डेमोक्रेटिक, जहाँ पे बॉस जो है एम्प्लॉय से कंसल्ट करके डिसीजन मेकिंग करता है। तीसरा है लेसेस फेयर, जहाँ पे एम्प्लॉय ही जो है वहाँ पे डिसीजन मेकिंग करते हैं। ट्रांजैक्शनल में क्या हो गया कि वहाँ पे जो है परफॉर्मेंस के बदले आपको रिवॉर्ड देने की बात कही जाती है। और ट्रांसफॉर्मेशनल पे जो लीडर होता है वो आपको मोटिवेट करता है, इंकरेज करता है कि आप कुछ नया करें, कुछ इनोवेटिव करें, कुछ चेंज लेके आएँ। That is leadership style. Trait theory of leadership, trait मतलब होता है कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ये जो Theory दी गई थी Thomas Carlyle and Francis Galton ने दी थी, और उन्होंने कहा कि एक इफेक्टिव लीडर, एक अच्छे सक्सेसफुल लीडर के पास कुछ इनबॉर्न और कुछ इनेट क्वालिटीज होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जो उनको एक सक्सेसफुल लीडर बनाता है। तो सजेस्ट दैट सर्टेन इनबॉर्न और innate qualities and characteristics make someone a leader. तो आपने ग्रेट मैन Theory अगर पढ़ी होगी तो उसमें भी कहा गया है कि leaders are born not made. तो दीज क्वालिटी, ये जो क्वालिटी हो सकती है वो पर्सनैलिटी फैक्टर से रिलेटेड हो सकती है, फिजिकल फैक्टर से रिलेटेड हो सकती है, इंटेलिजेंस फैक्टर से रिलेटेड हो सकती हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर से जो है वो क्वालिटीज़ हो सकती हैं जो कंप्लीट मिलाकर जो है क्या है एक इफेक्टिव लीडर बनाता है। तो trait theory of leadership simple सा कहना है कि जो सक्सेसफुल लीडर होते हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ ट्रेट्स होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो उनको बनाती है। तो उन्होंने डिफरेंट जो है रिसर्च किया, सर्वे कंडक्ट किया और कुछ जो है ट्रेट जो है कोर ट्रेट को आइडेंटिफाई किया जो कि एक सक्सेसफुल लीडर के अंदर होती हैं। तो ट्वेंटी सेंचुरी में बहुत सारे जो है स्टडीज़ हुई थी जिसमें बहुत सारी ट्रेट्स को कंपाइल किया गया। तो कोर ट्रेट है जैसे एक अचीवमेंट ड्राइव, तो हाई लेवल ऑफ एफर्ट होता है, हाई लेवल ऑफ एम्बिशन होता है और एनर्जी एंड इनिशिएटिव होता है। तो यानी कि जब आपको कोई ऐसा पर्सन दिखे जो हाई लेवल ऑफ एफर्ट लगाता है, पूरी मेहनत से कोई काम करता है, हाई एम्बिशन के साथ कोई काम करता है, एनर्जी उसकी हाई होती है और इनिशिएटिव करता है, यानी कि इनिशिएट करता है, यानी कि बैठे बैठे सोच रहा है कि कोई और कर देगा, वो खुद ही आके करने लग जाता है। तो ये ये लोग अचीवमेंट ड्राइव होते हैं और ये एक अच्छे लीडर बन सकते हैं। दूसरा है Leadership Motivation, यानी कि आपके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए, Motivation होना चाहिए कि मुझे लीडर बनना है, मुझे फॉलोअर नहीं बनना बल्कि मुझे लीडर बनना है। An intense desire to lead others to reach shared goals. तो यहाँ पे क्या होता है कि आपके अंदर इच्छा होनी चाहिए कि मुझे लीड करना है और गोल को अचीव करना है। ठीक, नेक्स्ट नेक्स्ट है हॉनेस्टी एंड इंटीग्रिटी, यानी कि ट्रस्टवर्ती होनी चाहिए, रिलायबल होने चाहिए आप और आप ओपन होने चाहिए। क्लियर, आपके पास एथिक्स वैल्यूज़ को फॉलो करने वाले होने चाहिए। तो ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी आपके अंदर होनी चाहिए, तो वो सक्सेसफुल लीडर बनाएगा। Self confidence, believe in one's self, ideas and ability, यानी आपको अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए, अपने आइडिया पे जो है कॉन्फिडेंस होना चाहिए, अपनी क्षमता पे विश्वास होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस, तभी आप जो है दूसरे को लीड कर पाओगे। कॉग्निटिव एबिलिटी, यानी कि capable of exercising good exercising good judgement, strong analytical abilities, conceptual skill, यानी कि कॉग्निटिव कहने का मतलब कि सोचने समझने की क्षमता, डिसीजन टेकिंग की क्षमता, आप जो है चीज़ों को एनालाइज कर सकें और उसके ऊपर डिसीजन मेकिंग कर सकें, जजमेंट दे सकें, ये कैपेबिलिटी भी होती है एक सक्सेसफुल लीडर के अंदर। नॉलेज ऑफ बिजनेस, भाई आप ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, बिजनेस के बारे में अगर आपको नहीं पता होगा तो आप लीड कैसे करोगे। तो knowledge of industry and other technical matters, जो भी इंडस्ट्री है, फर्म्स है, ऑर्गेनाइजेशन है, टेक्नोलॉजी है, वर्किंग कैसे होती है, ये पूरा का पूरा आपके पास नॉलेज होना चाहिए। Then है इमोशनल मैच्योरिटी, यानी कि well adjusted and does not suffer from several psychological disorders, यानी कि क्या होता है कि आप ऑर्गेनाइजेशन में रहते हैं तो कभी कोई बात नहीं कर रहा है, कभी कहीं से कोई आपको डांट पड़ गई या फिर कुछ पड़ गया, तो आप जो है साइकोलॉजी परेशान हो जाते हैं, साइकोलॉजिकल मेंटली परेशान हो जाते हैं। तो आपको इमोशनल मैच्योरिटी भी रखना है। ऑफिस है तो ऑफिस की तरह डील करें, घर है तो घर की तरह डील करें, घर की चीज़ें, घर का प्रॉब्लम ऑफिस में ना लेके आए और ऑफिस की प्रॉब्लम घर पर ना लेके जाए। तो emotional maturity. And next is others, यानी कि इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है जैसे कि करिश्मा, यानी कि करिश्मा क्या हो गया कि कुछ लोग होते हैं कि जिनको देख कर ही जो है इंसान खींचे चला जाता है, अट्रैक्टिवनेस होती है उनके अंदर। जैसे आप जो है स्टीव जॉब्स को देख लीजिए, नरेंद्र मोदी को देख लीजिए, तो उनके अंदर कुछ ना कुछ करिश्मा है कि लोग उनसे अटैच हो जाते हैं। Creativity एंड फ्लेक्सिबिलिटी, ये सारी चीज़ें जो है ट्रेट होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं किसके, सक्सेसफुल लीडर के पास। और इसको जो है ह्यूमन बींग्स वो धीरे धीरे डेवलप कर सकते हैं अपने अंदर अगर वो एक सक्सेसफुल लीडर बनना चाहते हैं। तो trait theory यही कहती है। एल एस एम यानी Leadership सिचुएशनल मॉडल, ये जो मॉडल दिया गया था पॉल हर्से एंड केन ब्लैंकार्ड 1969 में इन्होंने दिया था। तो इन्होंने क्या कहा कि जो Leadership स्टाइल है वो डिपेंड होनी चाहिए सिचुएशन पे, यानी कि आपके एम्प्लॉयज़ कैसे हैं, जिसको आप लीड कर रहे हो, जो फॉलोअर्स हैं आपके वो कैसे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करनी चाहिए Leadership स्टाइल की आपको कौन सा Leadership स्टाइल अपनाना चाहिए। तो उन्होंने क्या कहा कि analyse a particular situation in depth and then lead in the most appropriate manner suitable for that situation. तो पहले आप जो है सिचुएशन को डेप्थ में एनालाइज करिए कि आपके फॉलोअर कैसे हैं, क्या सिचुएशन है, उसके बाद फिर अप्रोप्रिएट मैनर में जो है आप उस सिचुएशन को लीड करिए। क्लियर। तो यहाँ पे क्या कहा गया कि यहाँ पे तीन चीज़ों पे ध्यान देने के लिए कहा गया था। Three aspect that need could be considered in a situation, यानी कि किसी भी सिचुएशन में तीन एस्पेक्ट पे ध्यान देना चाहिए ताकि आप Leadership स्टाइल सही से चूज कर सके। क्या है? एम्प्लॉयज कॉम्पिटेंस, यानी कि एम्प्लॉय की कॉम्पिटेंस क्या है, maturity of the employee, employee कितना मैच्योर है, and complexity of the task, task कितना कॉम्प्लेक्स है यानी कि कठिन है। ठीक है, तो इन तीन चीज़ों के ऊपर जो है सिचुएशन को एनालिसिस करना चाहिए। और उसके बाद फिर एल एस एम यानी लीडरशिप सिचुएशन मॉडल में चार जो है Leadership स्टाइल की बात कहेगी जिसको सिचुएशन के अकॉर्डिंग यूज किया जा सकता है। तो कौन-कौन से वो मॉडल हैं, स्टाइल्स हैं, that is directing, coaching, supporting and delegating. तो एक एक करके समझते हैं। तो सबसे पहले आता है that is situation one. Situation one that is telling यानी कि डायरेक्टिंग। यहाँ पे क्या होता है कि जो एम्प्लॉय होता है वो लो कॉम्पिटेंट होता है और लो मोटिवेटेड होता है, यानी कि उसको आ, किस कोई भी टास्क आ गया तो उसके लिए उसको परफॉर्म करने के लिए वो क्षमता भी नहीं होती है और साथ ही साथ उसका मन भी नहीं होता, यानी कि मोटिवेटेड भी नहीं होता उस काम को करने के लिए। तो इस टाइम पे, इस सिचुएशन में कौन सी Leadership स्टाइल यूज़ करनी चाहिए, दैट इज़ डायरेक्टिंग, यानी कि यहाँ पे लीडर्स को डायरेक्ट करना चाहिए कि तुम ये करो, यानी कि एम्प्लॉय को ये करने के लिए कहा जाए। क्यों? क्योंकि वो कॉम्पिटेंस भी नहीं है और उसके पास मोटिवेशन भी नहीं है, तो वो जो है सही से परफॉर्म नहीं कर पाएगा। तो इस केस में आपको उसको डायरेक्शन देना पड़ेगा। क्लियर? भाई आप कॉम्पिटेंट भी होते, आप मोटिवेटेड भी होते, तो हो सकता था कि आप खुद ही कर लोगे, जो लीडर है उसको कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं पड़ती। लेकिन जब आपके पास कॉम्पिटेंस भी नहीं है और आप मोटिवेटेड भी नहीं हो तो आप करोगे नहीं, आपसे करवाना पड़ेगा, आपको डायरेक्शन देना पड़ेगा। क्लियर? तो leaders who minutely supervise their followers, यहाँ पे क्या होता है कि ये लीडर्स जो है वो बहुत ध्यान से जो है आप सुपरवाइज करते हैं फॉलोअर्स को। क्यों? क्योंकि उनके पास कॉन्फिडेंस नहीं और मोटिवेटेड भी नहीं है, कहीं कोई गलती ना कर दें। Constantly instructing them about why, how and when the task need to be performed. तो इस सिचुएशन में क्या होता है, लीडर्स क्या करता है कि वो कॉन्स्टेंटली यानी लगातार जो है वो क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, कौन सा टास्क परफॉर्म करना है, इस पर जो है वो गाइडेंस देता रहता है अपने फॉलोअर्स को। क्लियर? तो सबसे पहला सिचुएशन क्या हो गया कि जब एम्प्लॉय जो है कॉम्पिटेंट भी नहीं है और मोटिवेटेड भी नहीं है, तो उस केस में उसको डायरेक्टिंग यानी कि लीडर को डायरेक्ट करना चाहिए। क्लियर? दूसरा सिचुएशन है दैट इज सेलिंग, सेलिंग में क्या होता है, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि कोचिंग करते हैं, यानी कि यहाँ पे कंडीशन क्या है कि लो कॉम्पिटेंस है लेकिन हाई Motivation है, यानी कि जो आपके फॉलोअर्स है, जो एम्प्लॉय हैं, कॉम्पिटेंस तो नहीं है लेकिन उनके अंदर छ-, अ, क्या कहते हैं कि दृढ़ निश्चय है कि हाँ हमें करना है, हमें करना है, कॉम्पिटेंस नहीं है लेकिन हमें करना है। तो इस केस में क्या करोगे, बट ऑब्वियस बात है आप क्या करोगे, कोचिंग प्रोवाइड करोगे, यानी कि उनको गाइडेंस दोगे। तो employees have a desire to work independently but they are not capable of doing this yet, यानी कि उनके अंदर डिजायर है, इच्छा है, मोटिवेटेड है लेकिन कॉम्पिटेंस नहीं है। तो they are employees who have not reach full maturity, ये वो है जो फुल मैच्योरिटी पे नहीं पहुंचे हैं। और इस केस में क्या होता है कि leader provide controlled direction and is a little more open and allows two way communication between him herself and the followers. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो लीडर्स होता है वो कोचिंग करता है, यानी कि कंट्रोल डायरेक्शन देता है और साथ ही साथ जो है यहाँ पे अलाउ भी करता है कि टू वे कम्युनिकेशन हो सके एम्प्लॉय के बीच में और यानी कि फॉलोवर के बीच में और लीडर के बीच में। तो सेलिंग यानी कोचिंग, जहाँ पे कॉम्पिटेंस तो नहीं है लेकिन हाईली मोटिवेटेड है, तो वहाँ पे जो है कंट्रोल डायरेक्शन जो है वो दिया जाता है फॉलोवर्स को। तीसरा जो सिचुएशन है that is high competence and low motivation, यानी कि जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो फॉलोवर्स हैं, उनका कॉम्पिटेंस तो बहुत ज़्यादा है लेकिन वो मोटिवेटेड नहीं है। तो इस केस में आपको जो है उनको सपोर्ट करना पड़ेगा। क्लियर। तो इस केस में क्या होता है, लीडर्स को सपोर्ट करना पड़ता है। तो एम्प्लॉय हाईली कॉम्पिटेंस है, उनके पास नॉलेज है, उनके पास जो है डिग्री है, नॉलेज भी है, क्षमता भी है, लेकिन मोटिवेटेड नहीं हो, काम करने की इच्छा नहीं है, डिजायर नहीं है, तो इस केस में जो लीडर है उसको सपोर्ट करना पड़ता है। The employee are capable but unwilling, यानी कि वो इच्छा नहीं है उनके अंदर करने का। तो दे आर क्वालिफाइड वर्कर, ये सब क्वालिफाइड वर्कर होते हैं। तो the leader seeks opinion and participation of the followers to establish how a task should be perform. तो यहाँ पे क्या होता है कि सपोर्ट करता है, यानी कि जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको सपोर्ट करेगा, उनसे पूछेगा कि बताइए कैसे करना चाहिए और मिलकर उनके साथ करता है। ठीक, तो यहाँ पे पार्टिसिपेटिंग हो गया, सपोर्टिंग नेचर का हो गया। क्लियर। तो ये सिचुएशन हो गई। और चौथी सिचुएशन देखिए, फोर्थ सिचुएशन क्या है, दैट इज डेलीगेटिंग। डेलीगेटिंग में क्या होता है कि high competence and high motivation. यहाँ पे क्या होता है कि जो एम्प्लॉय है वो हाईली कॉम्पिटेटिव भी है और हाईली मोटिवेटिव भी है। तो यहाँ पे क्या है कि employees can and want to carry out their task independently, they have a higher level of task maturity. तो यहाँ पे क्या है कि जो एम्प्लॉय होते हैं उनकी इच्छा भी होती है और उनके पास उतनी क्षमता भी होती है कि वो पा-, टास्क को इंडिपेंडेंटली परफॉर्म कर सके। तो the leader delegates the responsibilities of carrying out task to his followers. तो इस सिचुएशन में क्या करता है, जो लीडर होता है वो खुद नहीं जाएगा या फिर सपोर्ट नहीं करेगा, वो क्या करेगा, डेलीगेट करेगा कि ये लो तुम, तुमको ये काम दे दिया गया है और इसको कंप्लीट को जैसे करना है। क्लियर। तो that is delegation. The leader however monitor and review the process. लेकिन लीडर जो है टास्क तो दे देता है कि आपको कैसे करना है, कब करना है, वो आप खुद डिसाइड करो, लेकिन वो मॉनिटर कर रहा होगा कि आप कर रहे हो, वो काम कर रहे हो सही से कि नहीं कर रहे हो। क्लियर। तो ये चार सिचुएशंस बनती हैं। पहला क्या हो गया, डायरेक्टिंग। यानी यहाँ पे, हाँ, यहाँ पे क्या होता है डायरेक्टिंग में कि वहाँ पे जो है एम्प्लॉय लो कॉम्पिटेटिव होता है और Motivation भी नहीं होता, तो उस केस में लीडर को डायरेक्शन देना होता है, उसको बताना पड़ता है कि कब कहाँ कैसे क्या करना है।
दूसरा सिचुएशन हो गया कि कोचिंग, यानी कि यहाँ पे क्या होता है कि जो एम्प्लॉय होता है वो कॉम्पिटेंस नहीं होता लेकिन मोटिवेटेड बहुत होता है, मतलब कि उसके पास नॉलेज नहीं है लेकिन हाँ वो काम करने की इच्छा उसके अंदर होती है। तो इस केस में जो है जो लीडर होता है वो कोचिंग देता है, प्रोवाइड करता है, कंट्रोल डायरेक्शन देता है, टू वे कम्युनिकेशन अलाउ करता है। तीसरा क्या हो गया, पार्टिसिपेटिंग, जहाँ पे क्या हो गया कि कॉम्पिटेंस हाई है लेकिन मोटिवेशन नहीं है एम्प्लॉय के अंदर काम करने के लिए, तो फिर वहाँ पे क्या करता है वो सपोर्ट करता है, जो लीडर होता है वो सपोर्ट करता है उनसे, डिसीजन मेकिंग उनको पार्टिसिपेट करवाता है और उन्हीं से पूछता है बताइए कैसे किया जाए। और चौथा सिचुएशन डेलीगेटिंग, जहाँ पे कॉम्पिटेंस भी ज़्यादा है एम्प्लॉय का और मैच्योर भी और मोटिवेशन भी ज़्यादा है, तो उस केस में क्या करता है कि लीडर पूरा टास्क जो है उनको डेलीगेट कर देता है, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है कि आपको जैसे करना है इस टास्क को कंप्लीट करके दीजिए, लेकिन बस सिर्फ उनको मॉनिटर कर रहा होता है और रिव्यू लेता है process का कि सही से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो that is leadership situational model, यानी कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग जो है Leadership को परफॉर्म करना चाहिए। Wish you all the best, keep watching. Team क्या होता है? देखिए टीम जो है ग्रुप की तरह होता है, बस यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो ग्रुप मेंबर्स होते हैं, जो मेंबर्स होते हैं टीम में, उनकी स्किल्स क्या होते हैं, वो कॉम्प्लीमेंट्री होती हैं। A team is a small number of people with complementary skills who are committed to a common purpose, performance goals and approach for which they hold themselves mutually accountable. तो होता क्या है ग्रुप में, क्या होता है कि सेम लेवल पे, सेम ऑर्गेनाइजेशन में, सेम डिपार्टमेंट में, सेम लेवल पे काम करने वाले ग्रुपिंग कर लेते हैं, या फिर डिफरेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं लेकिन एक जगह किसी लोकेशन पर रहते हैं, दोनों एक ही जगह पे रहते हैं, तो वो लोग ग्रुप बना लेते हैं। लेकिन टीम में क्या होता है, टीम में ऑर्गेनाइजेशन टीम को डेवलप करती है और जो मेंबर्स होते हैं उनके पास कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स होती हैं, यानी कि जो सामने वाले की स्किल्स होंगी वो जरूरी नहीं है कि सामने वाले दूसरे वाले मेंबर के पास वही स्किल्स हों। जैसे कि क्रिकेट टीम, क्रिकेट टीम में क्या होता है तो आप देखेंगे क्रिकेट टीम में सभी के सभी बैट्समैन या सभी के सभी बॉलर्स नहीं होते हैं, वहाँ पे कोई विकेट कीपर होगा तो कोई जो है रनर होगा अच्छा, तो कोई फील्डर अच्छा होगा, कोई अच्छा कैच पकड़ होगा, कोई बॉलर अच्छा होगा, कोई स्पिनर अच्छा होगा, कोई फास्ट बॉलर होगा, कोई बैटिंग में होगा तो फास्ट बॉलर्स को अच्छे से खेल सकता होगा, कोई ऐसा बैट्समैन होगा जो स्पिन को खेल सकता होगा। तो यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कॉम्प्लीमेंट्री स्किल्स को मिला के जब आप कोई एक ग्रुप तैयार करते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, टीम कहते हैं। ठीक है, तो इनका क्या होता है, कॉमन पर्पज होता है, ये किसी न किसी गोल को परफॉर्म करने के लिए बने होते हैं। और अगर कोई हारता है, यानी कि ये टीम जब कोई ऑब्जेक्टिव अचीव करती है तो सक्सेस पूरी टीम को जाता है, और अगर कोई कहीं पे हार मिलती है तो पूरा फेलियर भी वो पूरी टीम को जाता है, यानी किसी एक इंडिविजुअल को नहीं जाएगा, पूरी की पूरी टीम को जाता है उसका सक्सेस या फेल का जो रीज़न होता है। क्लियर। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की टीम्स होती हैं। जो डेफिनेशन दिया गया था ये जेनबैक एंड स्मिथ द्वारा दिया गया था। तो different different types of team होती हैं, जैसे कि पहला है फंक्शनल टीम। तो फंक्शनल टीम क्या हो गया कि यहाँ पे एक ही डिपार्टमेंट में काम कर रहे लोगों को जो है टीममेट बनाया जाता है। जैसे कि आप कॉम्प्लीमेंट्री स्किल से ध्यान रखिएगा, तो एक ही डिपार्टमेंट में काम कर रहे लोगों को सेम लेवल पे नहीं, अलग अलग, जैसे कि एरिया मैनेजर हो गया, ब्रांच मैनेजर हो गया, और जो है किसी ब्रांच में काम करने वाले एम्प्लॉय जो है गए, इनकी एक टीम बना दी। ठीक है, जैसे सेल्स टीम की बात करें तो सेल्स मैनेजर हो गया, एरिया सेल्स मैनेजर हो गया, और जो सेल्स पर्सन है, इन तीनों की कोई, तीनों को मिला के कोई टीम बना दिया तो फंक्शनल टीम हो गया। क्रॉस फंक्शनल टीम आता है। क्रॉस फंक्शनल टीम में जब अलग अलग डिपार्टमेंट से जो है अलग अलग लोगों को चुनकर जो है आप टीम बना देते हैं, यानी कि एक फाइनेंस, एक एचआर, एक मार्केटिंग से उठाया और आपने टीम बना दिया, तो that is cross functional team. दूसरा है Self manage team. Self manage team मतलब कि यहाँ पे क्या होता है कि जैसे फंक्शनल या क्रॉस फंक्शनल हो गए तो यहाँ पे इनका कोई ना कोई लीडर होगा जिसको ये रिपोर्ट कर रहे होंगे। लेकिन सेल्फ मैनेज टीम क्या होता है कि ये खुद ही को रिपोर्ट करते हैं, यानी कि ये टीम ऐसी होती है जिनको किसी और को रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं होती है, ये खुद डिसीजन मेकिंग लेंगे, क्या करना है, कैसे करना है, कैसे ऑर्गेनाइजेशन को इंप्रूव करना है। तो सेल्फ मैनेज्ड या सेल्फ डायरेक्टेड टीम भी कहते हैं इसको। फिर आता है वर्चुअल टीम। वर्चुअल टीम में क्या होता है कि ये दूर दूर जो लोकेटेड होते हैं, यानी इस टीम के मेंबर क्या होंगे, दूर दूर लोकेटेड होंगे और वो जो है ऑनलाइन आपस में चीज़ों को डिसीजन मेकिंग करते हैं और टास्क को परफॉर्म करते हैं। तो वर्चुअल टीम यानी कि जहाँ पे कंप्यूटर या टेक्नोलॉजी का यूज़ करके वो लोग मीटिंग करते हैं और जो है काम को, ऑर्गेनाइजेशन की टास्क को अचीव करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम, ये जो वर्चुअल टीम है, आपने कोविड के टाइम पे खासकर देखा होगा कि लोग अपने घरों में बैठ के सिस्टम का यूज़ करके जो है ऑर्गेनाइजेशन की टास्क को या अपने जॉब को परफॉर्म कर रहे होते हैं। नेक्स्ट आता है problem solving team. Problem solving team यानी कि क्या होता है कि ऑर्गेनाइजेशन में जब अचानक से कोई प्रॉब्लम आ जाती है, कोई क्राइसिस आ जाती है, या फिर सेल्स डाउन हो गया, या फिर जो है कोई और दिक्कत आ जाती है, या फिर कोई मशीनरी परचेज करनी है, तो उस केस में जब एक स्पेशल टीम बनाई जाती है सिर्फ उस स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, तो उसको कहते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम। ये एक तरीके का टास्क फोर्स भी होता है। आपने टास्क फोर्स सुना होगा, अक्सर न्यूज़ में देखते होंगे कहीं कोई घटना हो जाती है तो गवर्नमेंट जो है टास्क फोर्स बना देती है, जो कि उस घटना के लिए खासकर जल्दी से रिपोर्ट सौंपती है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, कौन दोषी था। तो वही चीज़ होगी प्रॉब्लम सॉल्विंग टीम ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। देन आता है मल्टी टीम सिस्टम। तो मल्टी टीम सिस्टम क्या हुआ कि एक ही ऑर्गेनाइज, एक ही गोल को अचीव करने के लिए या एक ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम बन गई हैं। जैसे कि आप जो जनरली देखते होंगे कि क्या होता है, गवर्नमेंट में कि कहीं ट्रेन एक्सीडेंट हो गया तो ट्रेन एक्सीडेंट हो गया तो रेलवे का एक टीम रहेगा, पुलिस वालों का एक अलग टीम रहेगा, गवर्नमेंट की एक अलग टीम रहती है। तो यानी कि मल्टी टीम सिस्टम जहाँ पे एक ही चीज़ को अचीव करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम्स बना दी जाती हैं। और देन आता है क्वालिटी सर्कल। तो क्वालिटी सर्कल भी एक टीम होता है जहाँ पे जो मेंबर्स होते हैं वो जो ऑर्गेनाइजेशन की क्वालिटी है, जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है, उसको इंप्रूव करने के लिए जो है ये काम कर रहे होते हैं, तो उसको कहते हैं क्वालिटी सर्कल टीम। ये स्पेसिफिकली क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए बनाए जाते हैं। तो ये डिफरेंट टाइप ऑफ टीम होती है, मतलब कि पर्पस के हिसाब से जो भी आप समझ लें उस टाइप का टीम बन सकता है। फंक्शनल हो गया यानी कि सेम डिपार्टमेंट से अलग अलग लेवल पर काम कर रहे हैं, क्रॉस फंक्शनल हो गया अलग अलग डिपार्टमेंट पर काम कर रहे हैं, सेल्फ मैनेज हो गया जो कि खुद ही डायरेक्ट करते हैं, खुद ही डिसीजन मेकिंग लेंगे, खुद ही करेंगे कि कैसे क्या करना है, कब करना है। वर्चुअल टीम जो ऑनलाइन माध्यम से जो है अपनी जो है ऑर्गेनाइजेशन की गोल को अचीव कर रहे हैं, जो भी टास्क दिया गया उसको सॉल्व करते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग जो किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए टीम बनाई गई होती है। मल्टी टीम जहाँ पे एक ही गोल को अचीव करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट टीम्स जो है काम कर रही होती हैं और वो सब कोऑर्डिनेट करती हैं आपस में, यानी कि दोनों तीन टीमें हैं तो तीनों अलग अलग काम किए तो ऐसा नहीं कि तीनों बात नहीं करेंगे, तीनों कोऑर्डिनेट कर रही होंगी। और आता है then quality circle. Quality circle जो कि क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, ऑर्गेनाइजेशन में क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए, चाहे वो प्रोडक्ट हो चाहे कंज्यूमर का एक्सपीरियंस हो, उसको इंप्रूव करने के लिए जो है वो टीम बनाई गई होती है। अब बात कर लें कि team building process क्या है, यानी कि टीम बनता कैसे, क्या process है उसका। तो team building process में सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि टीम बनानी क्यों है ये आइडेंटिफाई करना। तो identify the need for team building कि क्यों टीम बनाना है, ठीक है। Then define the objective and required set of skills, यानी कि क्या ऑब्जेक्टिव होगी इस टीम का, उस टीम क्या अचीव करना चाहेगी, उस टीम को क्यों बनाया जा रहा है, वो क्या अचीव करना है उसको, और उसमें उस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए क्या-क्या स्किल्स चाहिए होंगे मेंबर्स के, वो चीज़ आप आइडेंटिफाई करिए। Then consider the team role, यानी कि टीम के रोल क्या होंगे, टीम मेंबर्स का रोल क्या होगा, ये सारी चीज़ें आप जो उसको समझिए। Then develop a team of individual, फिर उस रोल के अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंग आप क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट इंडिविजुअल को उस टीम में इंक्लूड करेंगे। Establish and communicate the rule, जब टीम बन जाए आपकी, जैसे क्रिकेट टीम है तो ग्यारह चाहिए, तो ग्यारह का जब आपने बन गया तो उसके बाद आप उनको जो है रूल्स को बनाइए और कम्युनिकेट करिए, उनको रूल्स के बारे में बताइए कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें करनी है, क्या चीज़ें नहीं कर सकते हैं, और उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्या है उनके, ये सारी चीज़ें उनको कम्युनिकेट करते हैं। देन आइडेंटिफाई इंडिविजुअल स्ट्रेंथ, यानी कि उस टीम में फिर आइडेंटिफाई करें कि किसके पास क्या है, कौन अच्छा बॉलर है, कौन अच्छा बैट्समैन है, कौन अच्छा विकेट कीपर है। तो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखनी होंगी। टीम बना लिया तो कौन, किसका फाइनेंस अच्छा है, किसका जो है मार्केटिंग अच्छा है, कौन जो है कम्युनिकेट अच्छा कर लेता है, तो ये चीज़ें जो है उसको आइडेंटिफाई कर लिए। और बी पार्ट ऑफ टीम, यानी कि आपको अपना, आप भी उस टीम के मेंबर हों, जो टीम बिल्ड कर रहा है वो भी उसका टीम मेंबर होना चाहिए, जिससे कि वो परफॉर्मेंस को मॉनिटर कर सके, मीटिंग्स जो है शेड्यूल कर सके, और फिर जब टास्क कंप्लीट हो जाए तो उस टीम को डिसॉल्व भी कर सके। या फिर अगर लगता है कि टीम की परफॉर्मेंस बेकार है, यानी उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो वो फिर उस टीम को डिसॉल्व भी कर सकता है। क्लियर? तो ये team building का process होता है। नॉर्मली आप बेसिक स्टेप्स याद रखेंगे कि पहले जो है ऑब्जेक्टिव क्या है, यानी पर्पज क्या है, उसको आइडेंटिफाई करिए, फिर जो है ऑब्जेक्टिव को डिफाइन करके स्किल्स को सेट करिए, रोल को डिफाइन करिए, टीम इंडिविजुअल्स को डेवलप करिए, उसके बाद उनको कम्युनिकेट करिए कि रोल्स क्या हैं, रूल्स रेगुलेशंस क्या हैं, फिर इंडिविजुअल स्ट्रेंथ्स को आइडेंटिफाई करिए, उसका यूटिलाइज करिए, खुद भी टीम का मेंबर रहें और परफॉर्मेंस को मॉनिटर करें, मीटिंग्स रखें, शेड्यूल करते रहिए टाइम टू टाइम, और फिर जब टास्क कंप्लीट हो जाए तो टीम को डिसॉल्व कर दें। तो अब बात कर लें कि टकमैन का process क्या है टीम डेवलपमेंट का। तो ये जो ग्रुप डेवलपमेंट स्टेजेस आपने पढ़े ना, वही Tuckman model of team development है, फॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, नॉर्मिंग, परफॉर्मिंग और एडजर्निंग। ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस, तो फाइव स्टेज होते हैं ग्रुप डेवलपमेंट के, जो कि साइकोलॉजिस्ट ब्रूस टकमैन ने दिया था। तो ये जो ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस साइकोलॉजिस्ट ब्रूस टकमैन थे, उन्होंने फाइव स्टेज ग्रुप डेवलपमेंट के दिए थे, जिसमें पांच स्टेज कौन थे, forming, norm, storming, norming, performing and adjourning. तो ये पांच स्टेजेस हम एक एक करके यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले था फॉर्मिंग। जब भी ग्रुप कोई बनता है तो यानी कि पहले से लोग एक दूसरे को नहीं जानते, बल्कि पहली बार मिलते हैं, कभी ना कभी वो पहली बार मिले होंगे और वो लोग आपस में एक दूसरे से इंट्रोड्यूस हुए होंगे, अपना नाम बताए होंगे, हम कहाँ से बिलोंग करते हैं, कहाँ से क्या करते हैं। आप स्कूल कॉलेज में जाते हैं तो इस आपके क्लास में जो भी B Tech, B com, M B A, B B A जो भी कोर्स कर रहे हैं आप, तो वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे अलग अलग जगह से लोग आते हैं और पहली बार आप उनसे मिलते हैं, तो आप एक दूसरे से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, तो वहाँ पे क्या है, लोगों से मिलना होता है। तो फॉर्मिंग स्टेज वही होता है कि मेंबर गेट्स इंट्रोड्यूस, अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हैं, एक दूसरे को एक्सेप्ट करना स्टार्ट करते हैं, और जो है ग्रुप टास्क, यानी कि जो उनका ग्रुप टास्क होता है उसकी तरफ ध्यान देते हैं और इंट्रैक्शन जो है वो अभी लोगों के बीच में थोड़ा सा कॉशियस होता है, यानी कि एक दूसरे से अभी इतने मिले जुले होते नहीं हैं, इतनी जानकारी होती नहीं है, तो जो भी नॉर्मली इंट्रैक्शन होता है वो जो है कॉशियस, यानी बहुत ध्यानपूर्वक एक दूसरे से बातें करते हैं, शेयर करते हैं इन्फॉर्मेशन को। तो यहाँ पे भी फॉर्मिंग स्टेज है क्योंकि पहली बार यहाँ पे मिले होते हैं, इंट्रोड्यूशन नहीं होता है। फिर उसके बाद क्या होता है, फॉर्म होने के बाद स्टॉर्म आता है, यानी तूफान आता है। जब ग्रुप में एक साथ सब लोग आ गए तो उसके बाद जो है स्टॉर्मिंग आती है, यानी कि यहाँ पे अब लोग ग्रुप में अपना एक रोल पाना चाहते हैं, अपने आप को ग्रुप का लीडर बनाना चाहते हैं या फिर कोई स्पेसिफिक पोजीशन पाना चाहते हैं। तो कंपीटिंग फॉर स्टेटस, यानी कि ग्रुप में जो लोग होते हैं वो स्टेटस पाने के लिए कम्पीट कर रहे होते हैं, एक दूसरे से आर्ग्यू करेंगे, स्ट्रेटजीज को लेके जो है अप्रोप्रिएट स्ट्रेटजी को लेके आर्ग्यू करेंगे कि गोल को अचीव करने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। कोई कहेगा दूसरा स्टेज तो कोई कहेगा दूसरा मेथड, तो लोग आर्ग्यू करते हैं और जिसकी वजह से एंग्जाइटी, टेंशन ये सब भी होती है उस वक्त जब ग्रुप फॉर्म हो रहा होता है। तो स्टॉर्म, स्टॉर्म का मतलब क्या होता है, तूफान, यानी कि ग्रुप के मेंबर्स के बीच में तूफान आया रहता है कि एक दूसरे से लोग जो है टेंशन में होते हैं, एंग्जाइटी होती है, वो उसकी बात नहीं मान रहा तो उसकी बात नहीं मान रहा होता है, एक दूसरे से कम्पीट कर रहे होते हैं, तो तूफान होता है। लेकिन स्टॉर्म जब आता है तो कभी कभी ना शांत होता है। तो स्टॉर्म के बाद क्या आता है, नॉर्मिंग, यानी कि नॉर्मल होने लगते हैं ग्रुप के मेंबर, सेटल होने लगते हैं, ग्रुप मेंबर्स स्टार्ट सेटलिंग, एक दूसरे की फीलिंग को समझते हैं, एक दूसरे को एज अ टीम मेंबर समझने लगते हैं, ग्रुप नॉर्म्स बन जाते हैं, कौन क्या करेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पे डेवलप होने लगती हैं और कोऑपरेटिव फीलिंग जो है एक दूसरे के अंदर आने लगती है कि हाँ हम लोग एक ग्रुप मेंबर हैं, हमें ये गोल अचीव करना है, एक दूसरे से कोऑपरेट करके हमें यहाँ जाना है, ये ग्रुप के नॉर्म्स होंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ने लगता है ग्रुप। उसके बाद फिर नॉर्मल जब हो जाता है तो उसके बाद क्या होगा, बट ऑब्जर्व कि परफॉर्मेंस होगा। जब ग्रुप में लोग आए, एक दूसरे से मिले, स्टॉर्म हुआ, स्टॉर्म होने के बाद नॉर्मल होने लगे लोग, ग्रुप के नॉर्म्स बनने लगे, फिर उसके बाद वो लोग परफॉर्म करने लगेंगे, यानी कि कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को इजली लोग मिलकर हैंडल करेंगे, टास्क को कंप्लीट करेंगे और फंक्शनल रोल्स जो भी होते हैं एक दूसरे के वो लोग वो परफॉर्म करेंगे। और जब उनका टास्क जिस वजह से ग्रुप बनाया गया था, ये जो ग्रुप फॉर्मल स्टेशन स्टेजेस देख रहे हैं नॉर्मली फॉर्मल ग्रुप डेवलपमेंट के लिए होता है। तो फॉर्मल ग्रुप डेवलपमेंट कहाँ होता है, नॉर्मली ऑर्गेनाइजेशन में ग्रुप डेवलप किया जाता है कि कोई टास्क है उसको अचीव करने के लिए ग्रुप बनाया जाता है। तो वहाँ पे फॉर्मिंग, स्टॉर्मिंग, नॉर्मिंग, फिर परफॉर्मिंग, परफॉर्म कर लिया तो अब क्या होगा, बट ऑब्वियस बात है कि जब ग्रुप का टास्क कंप्लीट हो गया है तो वो ग्रुप क्या हो जाएगा, एडजर्न हो जाएगा। एडजर्न मीन्स कि डिसॉल्व हो जाएगा, group wrap up its work and then dissolve, यानी कि ग्रुप का सारा काम खत्म हो चुका है, जिस वजह से ग्रुप बनाया गया था वो टास्क कंप्लीट हो चुका है, अब जो है ग्रुप वो डिसॉल्व हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड एडजर्निंग। तो यही फाइव स्टेजेस मॉडल होते हैं ग्रुप डेवलपमेंट के, ग्रुप फॉर्मेशन स्टेजेस के, जो कि टकमैन ने दिया था। क्या था, फॉर्मिंग, यानी कि पहले ग्रुप को बनाया जाता है कि अलग-अलग डिपार्टमेंट से या फिर किसी भी डिपार्टमेंट से अलग लोगों को एक साथ एक ग्रुप बनाया जाता है, ग्रुप ए या ग्रुप बी जो भी नाम दे दिया गया। उसके बाद लोग उसमें आपस में मिलते जुलते हैं, एक दूसरे से सहमत जताते हैं, एक दूसरे से असहमत भी होंगे, टेंशन होगा, एंग्जाइटी होगा, एक दूसरे की बात को काटेंगे, यानी स्टॉर्मिंग होगा। स्टॉर्मिंग के बाद फिर एक दूसरे लोग समझने लगेंगे, ग्रुप का नॉर्म बनने लगेगा, एक जो है दूसरे को कोऑपरेट करने लगेंगे, सबको समझ में आ जाएगा कि हमें ये ग्रुप गोल अचीव करना है और उसके बाद वो परफॉर्म करेंगे, ग्रुप का गोल अचीव करेंगे। जब ग्रुप का गोल अचीव हो जाता है तो वो ग्रुप ओवर हो जाता है, ग्रुप जो है एडजर्न हो जाता है, यानी कि डिजॉल्व हो जाता है। यही ग्रुप फॉर्मेशन के स्टेजेस हैं। Wish you all the best, keep watching.